दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि अगर कॉइन के प्लेटफॉर्म के द्वारा आपने म्यूचुअल फंड में निवेश कर रखा है और आपकी एस I Ps cut रही होंगी और आप मैनुअली उसको पे कर रहे होंगे, तो जो आपकी एग्जिस्टिंग एस I Ps हैं उसको किस तरीके से Automate मोड पर आप उसको कर सकते हैं, पूरा डिटेल में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक मेरा दूसरा वीडियो देखना पड़ेगा, ये वाला। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जब आप मेरे चैनल पर जाएंगे और वीडियोस में जाएंगे तो ये वाला वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, how to create e mandate on Zerodha coin. ठीक है, तो इसको आप देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है कि किस तरीके से आप E-Mandate क्रिएट करेंगे। तो जो भी आपकी एग्जिस्टिंग एस I Ps चल रही होंगी उसको Automate करने से पहले आपको E-Mandate क्रिएट करना पड़ेगा और उसको कैसे क्रिएट किया जाएगा इस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है। और E-Mandate करने के बाद में नई SIP कैसे करनी है वो मैंने इस ऊपर वाले वीडियो में बता रखा है। तो आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से जो आपकी एग्जिस्टिंग एस I Ps हैं उनमें आप अपने E-Mandate को लिंक कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी लोग चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए उसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए ओपन कर लेते हैं अपने इस कॉइन के Mobile App को और इसको हमने कर लिया यहाँ से लॉगिन और यहाँ से कर देते हैं हम अथोराइज़, और ये कुछ इस तरीके से लॉगिन होने के बाद में आपके सामने आ जाएगा। तो अब आपको जो आपका यहाँ पे investment वाला ऑप्शन है यहाँ पर नीचे की ओर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर जो भी आपकी एस I Ps चल रही होंगी वो शो होंगी। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है जो ऊपर ये SIP लिखा हुआ है। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आपकी वो सारी एस I Ps ऊपर से लेकर के नीचे तक में आ जाएंगी जो आपकी चल रही होंगी, जो आपने पॉज कर रखा होगा, जैसा भी आपने कर रखा होगा वो सब यहाँ पर शो हो रहा होगा। तो अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे कि इसको जाकर के मैनुअली पे कर रहे थे, जिस तारीख को हमारी SIP डेट होती थी उस तारीख को, या फिर वहाँ से लेकर के पाँच दिन का हमें समय मिलता था। अभी भी ये ऑप्शन अवेलेबल है, लेकिन अब इसको अगर हमें Automate मोड पर डालना है तो क्या करेंगे, तो इसके लिए हम एक चूज़ कर लेते हैं ये वाला है एक्सिस स्मॉल कैप फंड को। यहाँ पे ये पॉज है, तो चलिए इसके ऊपर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद पहले इसको मैं रिज्यूम कर देता हूँ। ठीक है, तो ये रिज्यूम करने के बाद में ये मेरा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये एक्टिव हो गया है और यहाँ पर दिखा रहा है नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट 20 जनवरी को हमारी जानी है। तो इसके ऊपर आपको कहीं पर भी क्लिक कर लेना है, या किसी भी तरीके की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा, सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे आपको एक मॉडिफाई का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा होगा। चलिए इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया।
क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मैंडेट वाले ऑप्शन में यहाँ पर अभी नन दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो ड्रॉप डाउन है, जो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो एक आपको यहाँ पर मैंडेट का ऑप्शन मिल रहा है और ये साथ में एक्टिव दिखा रहा है। जो मैंने अभी वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था पहले वीडियो देखने के लिए, तो उस वीडियो को देखने के बाद में जब आप मैंडेट क्रिएट करेंगे तब यहाँ पर ऑप्शन आपको ये वाला मिल जाएगा और जब तक वो मैंडेट एक्टिव नहीं होगा तब तक आपको ये ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। और मैंडेट करने के बाद में कम से कम तीन दिन का समय लगता है इसको एक्टिव होने में। तो सिंपली इसको आपको यहाँ पर क्लिक करते हुए सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और सेलेक्ट कर लिया। अब सिंपली क्या कर देना है, मॉडिफाई SIP पर क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से इस तरीके से आपके सामने लिख के आ जाएगा कि you are doing a monthly SIP for one thousand in Axis small cap fund. ठीक है, तो इसको सिंपली आपको मॉडिफाई पे यहाँ पर कर देना है क्लिक। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे SIP मॉडिफाइड यहाँ पर लिख करके हमारा आ गया है। और ये जो SIP है अब इसके लिए हमें मैनुअली पे नहीं करना पड़ेगा, ये डायरेक्ट हमारा जो बैंक अकाउंट है, जो प्राइमरी बैंक अकाउंट हमारा लिंक है इस कॉइन के साथ में या कह लीजिए Zerodha अकाउंट के साथ में, वहाँ से ये पैसा हमारा कटता रहेगा। तो इस तरीके से E-Mandate करते हुए और उसको अपनी एग्जिस्टिंग SIP से लिंक करते हुए आप अपने SIP को Automate मोड पर कर सकते हैं। ये तो एक चीज़ हो गई, लेकिन अभी एक और चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा क्योंकि कई लोग ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो अब मान लीजिए कि मैं कोई एक और SIP ले लेता हूँ, वहाँ पे देखिए क्या भी लिख करके आएगा। एग्जाम्पल के तौर पर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मॉडिफाई पे जाता हूँ, यहाँ पे इसको चूज़ करता हूँ और अब यहाँ पर देखिए मॉडिफाई SIP पे जब क्लिक करेंगे तो क्या बोलेगा, फिर से मॉडिफाई पे क्लिक करता हूँ तो ये बता रहा है कि जो SIP की आपकी डेट है या फिर आने वाली है तो 48 घंटे के अंदर अंदर आप इस चीज़ को नहीं कर पाएंगे। तो 48 घंटे बीतने के बाद आप इसको ट्राई करिएगा, तब आपका ये एक्टिव हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो आप लोग बाद में कमेंट करेंगे कि मेरा नहीं हो पा रहा या इस तरीके की एरर आ रही है। तो मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से बहुत ही आसानी से मात्र तीन से चार क्लिक में आप अपनी SIP को Automate मोड पर कर सकते हैं और अपना जो एग्जिस्टिंग SIP है उसको किस तरीके से अपना जो E-Mandate है उससे लिंक कर सकते हैं। तो बस यही एक छोटा सा वीडियो था। तो आप में से अगर कोई भी Zerodha के साथ या किसी अन्य ब्रोकर के साथ में अकाउंट ओपन करवाने में इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक वगैरह मैंने दे रखे हैं, आप वहां से ओपन करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।